लोकसभा चुनाव से पहले बिहार सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा में है। सत्ताधारी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि एनडीए हो या फिर विपक्षी इंडिया, दोनों ही गठबंधनों में सीट शेयरिंग का ऐलान अभी तक नहीं हुआ है। एनडीए में सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला सामने आया है उसके मुताबिक पशुपति पारस की पार्टी को एक भी सीट नहीं दिए जाने की बात कही जा रही है, माना जा रहा है। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन में नीतीश कुमार के जाने के बाद, वहां से उनके निकलने के बाद अब लालू प्रसाद यादव के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय जनता दल यानी कि rjd फ्रंट फुट पर आ गई है। rjd ने सूबे की 40 लोकसभा सीटों में से 30 सीटों पर चुनाव लड़ने की दावेदारी की है। इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग का जो संभावित फॉर्मूला सामने आया है उसके मुताबिक लालू प्रसाद यादव की पार्टी ने कांग्रेस को सात सीटें ऑफर की हैं और बाकी तीन सीटें लेफ्ट पार्टियों के लिए छोड़ने की बात कही है। कांग्रेस 11 सीटों पर दावेदारी कर रही है। बिहार कांग्रेस चुनाव समिति 16 मार्च को होने जा रही है और उस बैठक पर सबकी नजरें हैं। लेकिन अब चर्चा इस बात को लेकर हो रही है कि rjd की 30 सीटों पर दावेदारी का गणित क्या है। rjd इस बार कांग्रेस को अधिक सीटें देने के मूड में नहीं दिख रही, तो इसके पीछे 2020 के चुनाव नतीजों को भी वजह बताया जा रहा है। 2020 के चुनाव में rjd ने सूबे की दो विधानसभा सीटों में से 144 सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे और इनमें से 75 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनकर विधानसभा में उभरी, लेकिन mahagathbandhan की गाड़ी 110 सीटों तक ही पहुंच सकी थी और कांग्रेस ने तब 70 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन पार्टी को सिर्फ 19 सीटें मिली। दूसरी तरफ नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली जेडीयू के तिरालीस सीटें जीतकर तीसरे नंबर पर खिसकने के बावजूद एनडीए ने 125 सीटें जीतकर सरकार बना ली थी। बिहार में बहुमत का जो जादुई आंकड़ा है विधानसभा में 122 सीटों का है। अब जो राजनीति के जानकार हैं, जो बिहार की राजनीति को समझते हैं, वो कहते हैं कि 2020 के बिहार चुनाव में mahagathbandhan सत्ता में आते आते रह गया, तो इसके पीछे भी rjd कांग्रेस को ही जिम्मेदार मानती है। rjd नेताओं को अभी भी लगता है कि अगर कांग्रेस ने 70 सीटों की जिद नहीं पकड़ी होती और इनमें से आधी सीटों पर भी लालटेन के सिंबल पर उम्मीदवार उतरे होते तो तेजस्वी सरकार का सपना 2020 में ही साकार हो गया होता। rjd को अब 2024 चुनाव में tejashwi yadav का कद और मजबूत करने का मौका नजर आ रहा है। rjd किसी भी हाल में कांग्रेस को 9 से अधिक सीटें देने के मूड में नहीं है और खुद 25 से कम सीटों पर लड़ने के मूड में दिखाई नहीं देती। rjd के पास सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत की टेबल पर कांग्रेस का क्लेम काउंटर करने के लिए 2020 के चुनाव नतीजों का आधार भी है।
और कहा तो यह भी जा रहा है कि rjd में कांग्रेस को लेकर भरोसे का अभाव भी है। rjd से लेकर आश्वस्त नहीं है कि कांग्रेस को अगर वो अधिक सीटें दे भी दे और जीत मिल भी जाए, तब भी कांग्रेस के टिकट पर जीते हुए प्रतिनिधि की आस्था अपनी पार्टी और इंडिया गठबंधन के प्रति ही रहेगी। एक वजह यह भी है कि तेजस्वी अपनी पार्टी के मजबूत और भरोसेमंद चेहरों को ही अधिक से अधिक सीटों पर उतारना चाहते हैं। rjd के नेतृत्व वाले बिहार के mahagathbandhan में पिछली बार 9 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। 2019 के चुनाव में rjd के हिस्से 20 सीटें आई थी। हालांकि पार्टी ने 19 सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे और अपने कोटे की एक सीट भाकपा माले को दी थी। तब विपक्षी गठबंधन का हिस्सा रही उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी ने 5, जीतन राम मांझी की पार्टी ने 3 और मुकेश सहनी की पार्टी ने 3 सीटों पर चुनाव लड़ा था। लेकिन इस बार बिहार का चुनावी समीकरण पूरी तरीके से बदला हुआ है। जो लोग पिछले चुनाव में इस तरफ थे वो उस तरफ चले गए हैं, जो उस तरफ थे क्या इस तरफ आने वाले हैं, इस बात को लेकर भी संशय। पशुपति पारस को लेकर अभी कुछ भी पूरे दावे के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। सवाल कई हैं, लेकिन सबसे बड़ा और बुनियादी सवाल यह है कि इंडिया गठबंधन और एनडीए बिहार को लेकर इन दोनों ही अलग-अलग गुटों में seat sharing को लेकर तस्वीर कब साफ होगी।